Good morning All India Radio और RAJYSABHA के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत है। अगर ऑल इंडिया रेडियो के अंदर न्यूज़ की बात करें तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में कुछ बातें की गई हैं और देश देशांतर के अंदर भी वही बातें की गई हैं, दोनों को ऐड करके डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट बात की गई है द बिग पिक्चर के अंदर disinvestment के बारे में, 23 पी एस यूज़ के बारे में तो डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में। कल भी हमने बहुत सारी बातें की थी, आज भी कुछ अलग एंगल है, डिस्कस करते हैं। हायर एजुकेशन के बारे में बात की गई है कि हायर एजुकेशन को हम किस तरह से आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं, या मल्टीपल एंट्री की बात की जा रही है, एग्जिट की बात की जा रही है। कल भी हमने बात की थी आपके आप ये, कल इसी के बारे में कि किस तरह से मल्टीपल मतलब बहुत सारे सब्जेक्ट को, चाहे वो लीगल वाला हो, चाहे वो मेडिकल हो, चाहे इंजीनियरिंग हो, सबको एक ही जगह पे। देखो होता क्या था कि ए आई सी टी आप अच्छी तरह से जानते हो, ए आई सी टी और प्लस you जी सी। पहले क्या होता था, ये दोनों अलग-अलग रेगुलेशन होते थे, प्रिंसिपल रूटीन में हुआ करता था, लेकिन अब जो है सो एक ही रेगुलेटर होगा। ये एक अच्छी पहल आप कह सकते हो। और ए आई सी टी और यू जी सी में जो है सो कोऑर्डिनेशन नहीं होता था, ये इसकी बात नहीं मानता था, ये इसकी बात नहीं मानता था, तो इसको भी प्रयास किया गया, लेकिन अब तो इसकी बात ही नहीं करेंगे क्योंकि अब तो नई वाली हमारे पास आ चुकी है। देखो दो तरह की बातें होती है, एक बातें होती है एकेडमिक, दूसरा होता है अप्लायर एजुकेशन। एक एकेडमिक एजुकेशन होता है, एक अप्लायर एजुकेशन होता है। तो एकेडमिक मतलब आप समझ रहे हो, और एक अप्लायर मतलब व्यवहारिक ज्ञान से संबंधित। और देखो लीगल एजुकेशन का मतलब क्या हुआ कि जज, सुप्रीम कोर्ट का जज, हाई कोर्ट का जज तो वही होगा ना जो एल एल बी वगैरह किया होगा, जिसके पास डिग्री होगी, या डॉक्टर तो वही होगा जिसने एम बी बी एस की डिग्री की होगी, चार साल पाँच साल की पढ़ाई की होगी, जो उसका क्राइटेरिया है उसको फुलफिल करता होगा, वही होता होगा। तो इन सबको एक साथ देखो यूएसए का मॉडल या फिर और भी बड़े-बड़े हार्वर्ड वगैरह यूनिवर्सिटी का मॉडल, एक ही कॉलेज में बहुत सारे छात्र हुआ करते थे। कोई ह्यूमैनिटी से हुआ करता था, कोई मेडिकल से हुआ करता था, मतलब होता वो था नहीं, ऐसा है। तो इसी को देखते हुए भारत में एक अच्छी पहल, और ये, ये जो मल्टीपल एंट्री की बात की गई है ये भी बहुत अच्छा है कि आप एक साल पढ़ाई, अगर मान लो कोई मदर है उसको कोई प्रॉब्लम हो गया तो वो ड्रॉप करके नेक्स्ट बात उसके बाद second year third year join कर सकती है, या कोई किसी को फाइनेंशियल दिक्कत है या किसी के साथ कोई ट्रेजेडी हो गया, तो उन सब के लिए ये बहुत ही अच्छा आप कह सकते हो। मतलब इंटायर प्रोसेस जो है ना, जो है सो ये बहुत ही ज़्यादा न्यू एजुकेशन पॉलिसी में अच्छा है। मतलब मल्टीपल एक्सेस अच्छा है, फ्लेक्सिबिलिटी अच्छा है। इंडियन एजुकेशन सर्विस बनाने की बात कही गई है, इंडियन एजुकेशन सर्विस बनाने की बात कही है। एक कैडर के अंदर हो, एक कैडर बनेगा। और सिंगल अथॉरिटी की भी बात की गई है, जो हम लोग एम एच आर डी की बात करते हैं, अब क्या हो जाएगा, सीधा का सीधा एजुकेशन मिनिस्ट्री हो जाएगा।
अब ये एक अच्छा अध्यापक टीचर्स पर इसमें इसके अंदर जो है सो जोर डाला गया है कि टीचर्स को well trained well qualified teacher आए। जैसे दूसरी बात, डीम्ड यूनिवर्सिटी हो या सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो, सबका अलग अलग रेगुलेशन होता था। अब यूनिफॉर्म रेगुलेशन होगा, एक ही रेगुलेशन के अंतर्गत ये आएगा। एक काइंड ऑफ इकोनॉमी इकोसिस्टम बनेगा अलग तरह का। एकेडमिक ऑटोनॉमी होनी चाहिए, बिल्कुल एकेडमिक ऑटोनॉमी होनी चाहिए। अब देखो, जैसे रिसर्च को प्रमोट करने की बात कही गई है, रिसर्च को हम प्रमोट प्रमोट करेंगे तो डीआरडीओ हो, सीएफआईआर हो, जो इस तरह के कुछ आइडियाज़ होते हैं, इनसे कैसे इनके इन, इन, इनको आगे बढ़े, हमारे डिफेंस सेक्टर में किस तरह से आगे बढ़े, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन किस तरह से बढ़े, तो ये कॉमन टेंस इंटरेस्ट टेस्ट भी आप समझ रहे हो है। और इवेल्यूशन का जो प्रोसेस है कि आप साल के अंत में जो लास्ट में जो आप इवोल्यूशन करते हो पूरे अंत में, तो आप हमेशा बार बार इवोल्यूशन करो, ये भी एक अच्छी पहल है। कुल मिला करके ये हम जो आयुर्वेदिक की बात करते हैं, रिसर्च करते हैं, हमारी जो ट्रेडिशनल पद्धति है, हमारा जो ट्रेडिशनल तक्षशिला का तक्षशिला की बात करते हैं, हम नालंदा की बात करते हैं, तो वो ट्रेडिशनल, अब तक्षशिला नालंदा में क्या होता था, पूरे विश्व के लोग आते थे, मेडिकल की पढ़ाई करते थे, इंजीनियरिंग की पढ़ाई करते थे, हर सेक्टर की पढ़ाई एक ही जगह पे होती थी। तो उस मॉडल को, ट्रेडिशनल मॉडल को अपना करके हम आगे बढ़ने की बात कर रहे हैं। यही सारी बातें कही जाती हैं। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। द बिग पिक्चर का आर्टिकल है, यहाँ पर 23 पी एस यूज़ को जो है सो मर्ज करने की बात कही गई है। देखो, competition has turned P S U unit Scooters India, ये स्कूटर्स इंडिया है एक, इसको इसकी भी बात की गई है, बीपीसीएल की बात हो, foreign investment looking for units. अब देखो अभी कोविड क्राइसिस चल रहा है, तो किस तरह से हमारे जो है सो इसको बढ़ाया जाए, जो हमारा फिस्कल डेफिसिट हो रहा है, तो इन सबको जो घाटे में है उसको बेच करके गवर्नमेंट कुछ पैसा जुटाना चाहती है ताकि उसका भी जीर्णोद्धार हो सके। Privatisation will push growth trajectory, ये ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री को, को प्रोसेस करता है, आगे बढ़ाता है। The fiscal deficit needs to be financed, वही बात जो अभी हमने कही। Bank can be privatised now since digital India does not need the physical presence of the, यानी कि इनके अनुसार कहना है, हालांकि बैंक की नीड तो है ही। अब पॉलिसी में चेंजेस क्या है, change of owners now being carried out, example of zinc और बालको, इस तरह की बातें होती है। नेक्स्ट और बात किया जाए तो डिसइन्वेस्टमेंट जो है so becoming more acceptable in public policy, public policy के अंदर एक्सेप्टेबल है। वे फॉरवर्ड में cost of doing business must be reduced, cost of doing मतलब बिजनेस का जो कॉस्ट है वो कम होना चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर हमेशा बात करते हैं, a good policy environment in consultants with private sector, एकदम सही है। Transparent and fair disinvestment process, अगर डिसइन्वेस्टमेंट में ट्रांसपेरेंसी हो, फेयरनेस हो, तो सही दाम भी मिलेंगे और अच्छा वर्क भी कर जाएगा, कर, कर पाएगा। ऐसा नहीं कि अब एयर इंडिया का डिसइन्वेस्टमेंट कर रहे हैं 500 करोड़ का, हम उसको या तो 300 करोड़ में कर दिया या 800 करोड़ में कर दिया, तो दोनों में नुकसान है। तो एक जो रिलायबल चीज़ होनी चाहिए उस पर ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, करप्शन कम हो, तो ऐसी बातें कही जाती हैं। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.